हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके YouTube channel Beta Blockers में। आज हम सुनेंगे Asthma के बारे में, जो एक respiratory disorder है। इसे दमा भी कहते हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें सांस की नली में सूजन आ जाती है और इसी कारण लोगों को सांस लेने में कठिनाई होने लगती है। सर्दियों में इस बीमारी से पीड़ित लोगों की परेशानी काफ़ी बढ़ जाती है और बढ़ते वायु प्रदूषण की वजह से तो इसके मामले और भी ज़्यादा सामने आने लगे हैं। Asthma एक तरह का डिसऑर्डर है, ब्रोंकाइल एयरवे में म्यूकोसल एडिमा को बढ़ाता है, जिससे कि म्यूकस सिक्रेशन ज़्यादा हो जाता है और इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है। इसके कॉजेस इसके कॉजेस में पहला ये है कि एक जेनेटिक डिजीज़ है, एलर्जेंस और पोल्यूटेंट से होता है, जैसे कि डस्ट, पोलन, स्मोक, मेडिकेशन से। ये एक वायरल इन्फेक्शन है, इसमें सीवियर स्ट्रेस होता है और क्लाइमेट के चेंज की वजह से भी ये हो सकता है और मैलन्यूट्रिशन की वजह से भी ये हो सकता है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो एक तरह से ये रिवर्सिबल ब्रोंकोस्पास्म की वजह से होता है। Dyspnoea, pursed lip breathing, nasal flaring, wheezing sound, cyanosis, restlessness, ये सब इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो इसमें ब्रोंकाई डायलेटर्स दिया जाता है, जैसे कि थियोफाइलिन, डेरीफाइलिन, स्टेरॉइड दिया जाता है जैसे कि डेक्सोना, सप्लीमेंट्री O2, endotracheal intubation दिया जा सकता है और मैकेनिकल वेंटिलेशन अगर ज़रूरत पड़े तो। नर्सिंग मैनेजमेंट की बात करें तो O2 administration दिया जाता है, ट्रेकियोब्रोंकियल सक्शनिंग दी जाती है जिससे कि एयरवे क्लियर हो जाए, फाउलर पोजीशन दिया जाता है पेशेंट को और इंक्रीज फ्लूइड इंटेक, फ्लूइड के इंटेक को बढ़ाया जाता है जिससे कि एयरवे क्लियर हो जाए और मेडिसिन जैसे कि जो भी फिजिशियन प्रिस्क्राइब करता है उसको सही समय पर लेना आवश्यक है।